लो लो
आप ये देखिए ये देखिए गाँव किस तरीके से यहाँ पर आवाज़ पर जो है आ रही है और कितना प्रेम अपने इस मालिक से करती है।
लो लो।
आप ज़रा इसके और नज़दीक पहुँचिए। ये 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 देखिए ये देखिए और थोड़ा सा हमें देखकर गौ माता जो है डर गई है और इसका नाम इस गाय का नाम फुल्लो है।
जी।
और अभी आपने देखा किस प्रकार से जो है आवाज़ पर ये गाय इनके पास पहुंची है। नमस्कार, हिंदुस्तान 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ विपिन चौधरी। आज हम आपको एक विशेष खबर दिखाने के लिए लाए हैं और तस्वीरों में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ग्राउंड है, बहुत बड़ा एक ग्राउंड है और गौ माता यहाँ पर चल रही हैं। और जिस तरीके से आप तस्वीर देख रहे होंगे, एक ही नस्ल की ये गौ माता हैं। जिस प्रकार इनका कलर है आपको एक समान दिखाई दे रहा होगा और सैकड़ों की संख्या में ये गौ माता हैं। और यहाँ पर इन गौ माता को जो पालने का काम कर रहा है वह हिंदू नहीं है बल्कि एक मुस्लिम है। और जिस शख्स को आप देख रहे हैं यही वो लड़का है, प्रतिदिन इन्हें चराने के लिए लेकर आता है। और इनका एक भाई है, ये भी इनके साथ में यहाँ पर खड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। भैया ये गायें जो हैं, इतनी गायें पालने के पीछे कारण क्या है?
बस जी पहले ही हमारे दादा यही काम करते थे।
अच्छा
तो हम भी बस यही काम करने लग गए।
अच्छा अच्छा। तो ये सभी गायें दूध देती हैं?
जी कुछ दूध दे कुछ क्या बना।
अच्छा, आपका क्या नाम है भाई?
जी अकील।
आकिल जी।
जी।
तो आप भी यहाँ पर जो है इनकी हेल्प करते हैं?
जी।
अच्छा, ये कौन सी नस्ल की गायें हैं?
देसी जी।
सभी देसी गायें हैं।
जी।
अच्छा, तो शुरुआत जिस समय जो है आपने होश संभाली तो उस समय आपके पास कितनी गायें थी?
थोड़ी थी लगभग बीस तीस के करीब।
हम्म, थोड़ा ज़ोर से बोलो।
बीस तीस के करीब थी।
अच्छा, तो ये जो इतनी गायें हैं इनका चारा जो है आप कहाँ से किस तरीके से जो है मैनेजमेंट करते हैं?
देखो जी चमासे में चुगते हैं और साड़े में अपना घास लेते हैं इनके वास्ते।
अच्छा, मोल लेते हो घास।
जी
जी।
अच्छा, तो प्रतिदिन कितना दूध आपके पास इनका इकट्ठा होता है?
दिन का हो जा जी लगभग एक कुंटल दूध।
एक कुंटल।
जी।
तो कहाँ पर आप बेचते हैं?
यहाँ जा जी भोगपुर डेयरी में।
भोगपुर डेयरी में।
जी।
तो प्रतिदिन पैसे मिलते हैं या महीने में पैसे मिलते हैं?
हफ़्ते में मिले जी।
हम्म। तो जिस प्रकार से अब थोड़ा सा जो है एक तीखा सवाल है और कहीं ना कहीं गौ माता को लेकर मुस्लिम समाज को लेकर जो है कहीं ना कहीं बातचीत होती है, तो आप तो लंबे समय से ये काम कर रहे हैं,
जी।
जी।
तो बड़ा प्रेम इन गौ माता से आपको होगा।
जी।
जी।
हम्म।
जी।
जी जब हम मतलब छोटे थे जब से यही काम करते हमारे बाप यही काम करते थे जब से उस समय हम भी यही काम कर लिया।
हम्म। तो लंबे समय से आप इन गौ माताओं की सेवा कर रहे हैं तो इनमें कोई ऐसी गायें हैं जो आपको अच्छी तरह से पहचानती हो? यदि आप आवाज़ लगाएं तो गायें आ, आपके पास आए?
जी।
हैं?
है जी।
अच्छा, क्या नाम है गाय का?
जी। फुल्लो जी।
फुल्लो।
जी।
अच्छा, गाय, ये जो गायें हैं आपके पास सैकड़ों गायें हैं, इनके सभी के अलग अलग नाम है या बस विशेष उसी का नाम है?
नहीं सब क्या है जी।
अच्छा, तो कुछ गाँव के नाम बताओ आप।
फुल्लो है जी लीरो है बोलो है खैरी है टिक्को है बांगरो है गुड्डो है और जी मक्का है बैनी है
हम्म, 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 हम्म,
और बोलो है मीणी है धौली है मक्कड़ है पिंकी है और जी लीलो है।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, ये बताओ ये सभी गायें हैं या कोई सांड भी है इनमें?
सांड भी है जी।
हम्म,
उसी की नस्ल चलती है देसी।
अच्छा अच्छा, तो उसका क्या नाम है?
बस सांड देवता ही।
उसे टिक्को का हो जाए टिक्को का है ना टिक्को
टिक्को का का है बहड़ा
सांड देवता भी आपने बोला तो आप जो है सांड को देवता मानते हैं और गाय को माता।
जी।
अच्छा, मतलब मुस्लिम समाज के आप युवक हैं दोनों, यहाँ पर गऊ पालने का काम करते हैं और गऊ को आप भी माता मानते हैं।
जी।
हम्म। तो जो लोग गौ कशी करते हैं उनके लिए आप क्या कहेंगे?
देखो जी हम तो क्या कहेंगे हम हमारा तो काम बस सेवा करना है इनकी।
हम्म,
हम तो जिद्दन से उस संभाली यही काम करते हैं।
हम्म, हम्म।
किसी का डंगर काटना फलाना करना गलत बात है।
तो आप भी जो है इन गौ माताओं से प्रेम करते हैं और ये गौ माताएं भी आपसे प्रेम करती हैं।
जी। जी।
तो आप आवाज़ लगाइए ज़रा, देखते हैं आपकी आवाज़ पर कोई गायें आती है कि नहीं।
Love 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 love.
आप उधर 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 दिखाइए, देखिए गायें जो है जिसका नाम ये पुकार रहे हैं।
लव, लव। लव लव ओ ओ ओ love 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 love.
आप थोड़ा आगे आइए, हो सकता है आपकी आवाज़ कुछ सुनाई ना दे रही हो। और यहाँ पर ये जो मुस्लिम नौजवान आपको दिखाई दे रहे हैं, गऊ पालन करने का काम करते हैं और लगभग सौ गायें इन्होंने पाल रखी हैं।
लव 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 लव।
ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए गायें किस तरीके से देख रही है आवाज़ पर।
लव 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 लव
ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए,
लव लव
ये गायें आप देखिए।
लव लव।
थोड़ा और आप नज़दीक चलिए और दिखाइए जो है किस तरीके से ये गऊ आपको प्रेम करती है। ये देखिए गऊ किस तरीके से यहाँ पर आवाज़ पर जो है आ रही है और कितना प्रेम अपने इस मालिक से करती है। आप ज़रा इसके और नज़दीक पहुँचिए।
ये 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 देखिए ये देखिए, और थोड़ा सा हमें देखकर गौ माता जो है डर गई है। और इसका नाम, इस गाय का नाम फुल्लो है।
जी।
और अभी आपने देखा किस प्रकार से जो है आवाज़ पर ये गाय इनके पास पहुंची है। तो और और, और को आवाज़ लगाइए।
के के
ये ये देखिए ए, एक और गाय आवाज़ लगाने के बाद जो है देखिए किस तरीके से बोल रही है। आवाज़ लगाइए।
गणना गणे गणना गणे
ये देखिए ये देखिए किस तरीके से गायें आ रही है, पास में आ रही है।
गणना गणे।
ये देखिए ये देखिए ये देखिए किस प्रकार से आवाज़ लगाने के बाद देख रही है। और नाम जो रख रखे हैं, नाम के, नाम की वजह से गायें जो है नाम लेने के बाद गायें जो है बोलती हैं और ये जो इनके मालिक हैं इनकी तरफ देखती हैं और गायें जो हैं इनके पास में भी आई हैं। एक और नाम ये लगा रहे हैं, तो एक लगाइए।
कल्ला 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 कल्ला
हम्म ये हम्म
कल्ला कल्ला।
आ, आप गौ, ये जो गौ माता है इनके साथ आप ज़्यादा रहते हैं?
जी।
अच्छा
मैं तो बचपन से ही बहन तो भी दो साल ही है ये काम करते।
हाँ अच्छा अच्छा। तो कितने लोग आप इन्हें चराने के लिए लेकर आते हैं?
वैसे तो चार आता है, दो आज डेरे पे ही ब्याह गए शादी में।
हम्म तो आप मुस्लिम गुजर हैं क्या जो पहाड़ों पर रहते हैं?
आज दो ही। जी। नहीं, गांव मदनपुरा जी।
अच्छा अच्छा अच्छा, मदनपुरा।
जी।
तो जिस प्रकार से अब चरागाह मैंने यहाँ पर तो ये आपको ज़मीन दिखाई दे रही है, बड़ा ये मैदान है, आप चरा रहे हैं, लेकिन अब तो ज़्यादातर ज़मीन जो है सभी पर खेती हो रही है, तो परेशानी होती होगी आपको?
जी इंगा तो हमारे उनका परेशानी नहीं होती, उनका बतेरा ग्राम समाज की ज़मीन बतेरी खुले रहा सब।
हम्म अच्छा अच्छा। तो कौन सी जो विधानसभा है आपकी, किस में आपका गांव पड़ता है?
मदनपुरा
ये कहाँ पे पड़ता है गांव?
इधर पड़ता है, कल से तो रास्ता कहा है ऊपर कहा जंगल में कहा कोहड़ी की तरफ धौला धौला के पास
अच्छा अच्छा, यहाँ पर लग, लगभग कितने किलोमीटर आपका गांव है यहाँ से?
होगा तकरीबन बीस एक किलोमीटर।
अच्छा, 20 किलोमीटर से आप यहाँ पर अपनी गायें लेकर आए हैं।
जी।
तो उधर जो है चरागाह नहीं है क्या?
इबाल पानी की समस्या उधर घाड़ आना तो खुश्की में पानी सूख जा।
अच्छा अच्छा, पानी की समस्या है तो हरा चारा वहाँ पर नहीं है।
जी।
अच्छा, तो कितने लोग आप प्रतिदिन किस समय जो है इन्हें लेकर निकलते हैं?
हम जी जनवरी में निकलते हैं और बस जहाँ बारिश ही फिर जाएंगे।
अच्छा, अब आप अपना घर, आपने अपना घर बार छोड़ रखा है।
जी।
अच्छा,
बस हम तो जी जनवरी का महीना हो जा जिन्हें बाहर लेकर निकल जा।
तो मेरे भाई जैसे आप दूध की बात कर रहे हैं तो दूध किस तरीके से आप बेचते हैं, या जहाँ पर भी अब अब जैसा आप दूध कैसे निकाल लेंगे अभी इनका आप?
दो जे हाथ ते निकाला और जहाँ पे निकाला वहीं गड्डी वाले जी।
अच्छा, तो डेरा कहाँ पर है आपका?
रावणपुर।
अच्छा, रावणपुर में आपने डेरा बना रखा।
जी।
अच्छा, रावणपुर से ही प्रतिदिन आप ये डिसाइड करते हैं कि आज किस क्षेत्र में गौ माता लेकर जानी है।
जी। जी।
अच्छा।